आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक बहुत ही टेस्टी और एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी chocolate cake, जिसे आज हम मैदे के साथ नहीं बल्कि इसे हम बनाएंगे रागी के आटे के साथ। बहुत ज़्यादा हेल्दी ऑप्शन है और एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनता है। इतना सॉफ्ट कि आपको देखने में, खाने में बिल्कुल भी पता नहीं लगेगा कि ये रागी के आटे के साथ बना हुआ है। बहुत ज़्यादा पसंद आएगा आपको। और बिना चीनी बिना मैदे का ये केक बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। आप ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेसिपी को। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल में मैं यहाँ पे ले रही हूँ कि 1 cup यानी कि 200 ग्राम जितना गुड़। इसे मैंने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। आप इसकी जगह गुड़ का पाउडर भी ले सकते हैं। ragi cake को मैं गुड़ के साथ बना रही हूँ, आप चाहो तो इसे सेम क्वांटिटी चीनी के साथ भी बना सकते हैं। और गुड़ को ना अब हमें मेल्ट करना है, जिसके लिए मैं इसमें आधा कप जितना डाल रही हूँ गर्म दूध। इससे ये गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। और साथ में चॉकलेटी फ्लेवर को और भी ज़्यादा एनहेंस करने के लिए इस मिक्सचर में ना मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच यानी कि एक छोटा सैशे Coffee Powder. हल्की सी कॉफ़ी ना चॉकलेट फ्लेवर को एकदम एनहेंस कर देगी, आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो बस इसे मिक्स करना है और इसे 10-15 मिनट के लिए हम एक साइड पर रख देंगे। इतने में ये जो गुड़ है ना ये अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। इसके बाद अब हम एक तरफ अपने रागी के आटे को थोड़ा सा भून लेंगे। तो इसके लिए ना पैन में मैं यहाँ पर ले रही हूँ ये 1 cup जितना रागी का आटा। ये बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है, हाई फाइबर और हाई कैल्शियम है, तो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है ये। आटे को ना हमें लो फ्लेम के ऊपर लगातार चलाते हुए तकरीबन 3-4 मिनट तक भून लेना है, या तब तक जब तक कि हल्के हल्की सी इसमें से भुनी भुनी खुशबू आनी शुरू हो जाएगी। तो तकरीबन 3-4 मिनट तक इसे भूनने के बाद अब, अब इसमें से हल्के हल्के सी भुनी भुनी खुशबू आनी शुरू हो गई है। इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है। तो बस इसी के साथ हमारा ये रागी का आटा तैयार हो गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इस आटे को ना एक साइड पर रख देना है ताकि ये अच्छे से ठंडा होकर रूम टेम्परेचर पर आ जाए। आए इसके बाद अब हम सबसे पहले अपनी कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख देंगे। तो इसके लिए मैंने मोटे तले की कढ़ाई ली है, इसमें नमक डाल देना है और फिर इसमें एक स्टैंड रख के इसे ऊपर से ढक के मीडियम फ्लेम के ऊपर 10 मिनट तक गर्म करेंगे। और एक तरफ मोल्ड को भी तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए ना मैंने यहाँ पे ये सेवन बाय सेवन इंच का एक स्क्वायर एल्यूमिनियम केक टिन लिया है। आप इसकी जगह इसे कोई रेक्टेंगुलर केक टिन या फिर राउंड या फिर इस तरह के जो पेपर मोल्ड्स मिलते हैं ना केक बनाने के लिए, आप इसमें भी इस केक को बना सकते हैं। तो मोल्ड को हमें पहले Oil से ग्रीस कर लेना है और फिर इसमें बटर पेपर लगा के ग्रीस कर लेंगे। तो हमारा ये मोल्ड तैयार हो गया है। और इतनी देर में अब ये जो गुड़ हमने एक साइड पर रखा था ना, अब आप देख रहे हो कि ये बिल्कुल अच्छे से घुल गया है दूध के साथ। तो बस हमारा ये गुड़ का मिक्सचर तैयार हो गया है। अब हम इसमें बाकी के Ingredients ऐड कर लेंगे। तो सबसे पहले इसमें डालेंगे आधा कप जितना Oil. आप इसकी जगह सेम क्वांटिटी मेल्टेड बटर ले सकते हैं। और साथ में डालेंगे आधा कप जितना दही। मैं एगलेस बना रही हूँ इसलिए दही यूज़ किया है, आप इसकी जगह 3 एग्स भी डाल सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों को पहले हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। 30-40 सेकंड तक ये मिक्सचर एकदम क्रीमी हो जाएगा।
और इसके बाद अब हम इस बोल के ऊपर एक छन्नी रख लेंगे और इसमें सबसे पहले डालेंगे अपना ये रागी का आटा जो हमने भून कर रखा था। अब ये ठंडा होकर रूम टेम्परेचर पर आ गया है। केक बैटर में ना जो भी चीज़ें आप यूज़ करें ना वो रूम टेम्परेचर वाली लेनी है। और इस रागी आटे को बाइंड करने के लिए इसमें जाएगा आधा कप जितना गेहूं का आटा। कोई मैदा यूज़ नहीं कर रही हूँ मैं, आप मैदा ले सकते हैं, बट मैंने आधा कप गेहूं का आटा डाला। और चॉकलेटी फ्लेवर देने के लिए जाएगा एक तिहाई कप जितना Cocoa Powder. और जितना हमने ड्राई फ्लावर लिया है ना उसी के प्रपोर्शन में हमें Baking Powder लेना है। तो डेढ़ कप हमारा टोटल ड्राई फ्लावर था, तो डेढ़ छोटा चम्मच ही मैंने इसमें डाल दिया है Baking Powder. आधा छोटा चम्मच डाल देंगे Baking Soda और एक पिंच नमक डाल के इन सारी चीज़ों को छान लेना है। और इसके बाद अब हम इसे बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। आप स्पैचुला के साथ कट और फोल्ड करते हुए मिक्स कर सकते हो या फिर इस तरह से विस्क ले लो, बट इसके साथ एक ही डायरेक्शन में चलाना है और बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स करना है। तो अभी ये मिक्सचर ड्राई है, तो इसमें मैंने आधा कप जितना दूध और लिया है, थोड़ा थोड़ा करके इसे डालते जाना है और हल्के हाथों से मिक्स कर लेना है।
तो बस हमारा ये बैटर तैयार हो गया है। बैटर जो है ना, इसकी कंसिस्टेंसी नॉर्मल बैटर से ये थोड़ी सी थिक रखेंगे। अच्छा, अब इस केक को ना थोड़ा एक्स्ट्रा चॉकलेटी बनाने के लिए मैं इसमें थोड़े से Choco Chips ऐड कर रही हूँ। ऑप्शनल है, आप चाहो तो स्किप कर सकते हो। तो बस इसे मिक्स करके बैटर तैयार हो गया है। अब इस बैटर को हम डाल देंगे इस ग्रीस किए हुए मोल्ड में। अच्छे से फैला लेंगे इसे, मोल्ड को थोड़ा टैप करेंगे।
और इसके बाद ना अब इसके ऊपर से मैं थोड़े से Walnuts ऐड कर रही हूँ। गुड़, वॉलनट और रागी बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है। आप चाहो तो स्किप कर सकते हो, Choco Chips डाल सकते हो या कोई और ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हो। और इसी के साथ हमारा ये मोल्ड तैयार हो गया है। और इतनी देर में अब हमारी ये कढ़ाई भी काफ़ी अच्छे से गर्म हो गई है, तो इसमें हम अपना ये मोल्ड रख देंगे। और इसे ऊपर से ढक के अब हम इसे लो मीडियम फ्लेम के ऊपर बेक करेंगे तकरीबन 35 से 40 मिनट तक। टाइमिंग्स थोड़ी सी आगे पीछे हो सकती हैं, तो 30 मिनट के बाद आप इसे ज़रूर चेक करिएगा। और अगर आप इस केक को अवन में बेक कर रहे हो तो आपको इसको प्री हीटेड अवन में 180 डिग्री पर बेक करना है तकरीबन 35 से 40 मिनट तक, या तब तक जब तक कि टूथपिक बिल्कुल क्लियर ना आ जाए। तो इस केक को रखे हुए मुझे पूरे 35 मिनट हुए हैं। आप देख रहे हो कि केक कितना अच्छे से फूल गया है। सेंटर में टूथपिक को इंसर्ट करके जब चेक कर रहे हैं ना तो ये भी बिल्कुल क्लियर है। इसका मतलब है कि केक अच्छे से बेक हो गया है। तो बस मोल्ड को निकाल के अब हम एक रैक के ऊपर रख देंगे। केक को पहले अच्छे से ठंडा हो जाने देंगे और फिर हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो थोड़ी देर के बाद अब हमारा ये केक बिल्कुल अच्छे से ठंडा होकर रूम टेम्परेचर पर आ गया है। अब हम सबसे पहले चाकू से एक बार साइड्स को अलग कर लेंगे और फिर इसे उल्टा करके निकाल लेंगे। बहुत ईजीली केक बाहर आ जाएगा। और इसी के साथ तैयार हो गया है हमारा ये रागी के आटे के साथ और गुड़ के साथ बना हुआ एक Healthy Cake. आपको लग रहा है कि क्या हमने इसे रागी आटे के साथ बनाया है? टेक्सचर देखिए आप इसका, कितना एकदम सॉफ्ट, स्पॉन्जी और परफेक्ट जाली आई है केक में। तो बिल्कुल नॉर्मल केक जैसा बनता है, खाने में देखने में आपको बिल्कुल भी पता नहीं लगेगा कि ये रागी के आटे के साथ बना हुआ है और बहुत ज़्यादा Healthy Cake है। तो आप ट्राई करिए इस तरह से इन रेसिपीज़ को, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगी ये। इसे आप अपने साथ ट्रैवलिंग में ले जा सकते हैं, कैरी कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे बनते हैं ये केक्स। तो ट्राई करिए और ऐसी और रेसिपीज़ के लिए चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।